तो लीजिए माय लवली फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी आपके लिए है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं लेके आई हूँ। आज की हमारी जो रेसिपी होने वाली है वो है आलू परवल की सब्जी। तो एक बारी आपने इस रेसिपी को इस तरीके से बना लिया तो बार-बार इस तरीके से बनाएंगे और सब इस सब्जी की तारीफ़ करते थकेंगे नहीं, और बच्चे हो या बड़े हो सबकी प्लेट साफ हो जाएगी। इतनी टेस्टी बनके तैयार होती है ये सब्जी।
हेलो माय लवली फ्रेंड्स, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस रेसिपी को और बहुत ही आसान तरीके से।
तो परवल आलू की टेस्टी सी और सिंपल सी रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे परवल ले लिए हैं। परवल को अच्छे से हमने छील लिया है और धो लिया है। छीलने के बाद और धोने के बाद इसे काटिएगा। तो इस तरीके से हमें कट करके रखने हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने आपको एक एक परवल दिखा दिया है कि इस तरीके से हमें सारे परवल को कट करना है। तो अब हमने परवल कट कर लिया है। यहाँ पे हम चार आलू ले लेंगे और आलू को भी हम इस छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमारी आलू और परवल दोनों हमने कट करके रख ली है। तो अब गैस पे चढ़ाएंगे एक पैन और पैन में ऐड करेंगे हम तेल। तो यहाँ पे अब हमने तेल ऐड किया है पाँच से छः चम्मच और इस पाँच से छः चम्मच में ही हमारी सब्जी पूरी बनके तैयार हो जाएगी। तो सबसे पहले हम इस तेल में फ्राई करेंगे अपने परवल को। तो हमने अपने सारे परवल इसमें डाली। अब यहाँ पे परवल को पूरा गोल्डन ब्राउन होने तक हमें धीमी आंच पे इसे, अ, फ्राई करना है। तो यहाँ पे ढक दीजिएगा क्योंकि इसमें थोड़ा पानी रहता है, उड़ता है तो छींटे आने का डर रहता है, तो इसलिए इसे आप थोड़ा ढक ढक के पकाइएगा और बीच बीच में चलाते रहिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी जो परवल है वो पूरी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो यहाँ पे हमारी परवल फ्राई होके तैयार हो चुकी है। तो अब इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हमने ये सारी परवल जो है प्लेट में निकाल ली है। सभी परवल को निकालने के बाद इसी तेल में और इसी कढ़ाई में हम आलू को ऐड कर देंगे। और जो यहाँ पे गैस फ्लेम रखेंगे हम लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पे ही हमने परवल को भी अच्छे से पकने दिया था और लो फ्लेम पे ही हम आलू को भी गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो जब तक ये आलू गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं तब तक हम आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे दो प्याज ली है, इस तरीके से हमें बारीक बारीक कट कर लेना है लंबे पीसेस में। और यहाँ पे हमने रफली चॉप किया हुआ टमाटर लिया है एक बड़ा वाला, और यहाँ पे दो मिर्च ली है और लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। और इस सब्जी में डालने के लिए हमने कुछ ड्राई स्पाइसेस लिए हैं जो इस सब्जी को बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी बनाएंगे। तो इस सब्जी में पचफोरन का आप यूज़ कीजिएगा, बहुत लाजवाब टेस्ट आता है। यहाँ पे मैंने एक तेज़पत्ता लिया है, लाल मिर्च ली है सूखी वाली और दालचीनी का टुकड़ा लिया है छोटा सा। तीन से चार मैंने लौंग ली है और बड़ी और छोटी इलायची ली है। तो ये ड्राई स्पाइसेस अगर आप इस सब्ज़ी में ऐड करेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे जो हमारी आलू है वो गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो यहाँ पे हमने बीच में इस तरीके से जगह बनाया और हमने जो हमारे ड्राई स्पाइसेस थे उसमें ऐड कर दिए और एक मिनट तक अच्छे से इसे पकने दीजिएगा। एक मिनट के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज और मिर्च और इसे आलू के साथ अच्छे से मिला लेंगे। तो जो हमारी प्याज है इन आलू के साथ ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने साथ ही में इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है ताकि यहाँ पे जो हम हमने प्याज ऐड की है वो जल्दी से भुज जाए और सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे अब हम ढक देंगे और ढक के इसे तीन से चार मिनट तक प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तीन से चार मिनट हो चुके हैं और जो प्याज है, प्याज का कलर भी चेंज हो चुका है। अच्छे से प्याज हमारी जो है फ्राई हो चुकी है आलूओं के साथ। तो इस स्टेज पे अब हम ऐड कर देंगे इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट। पहले मत डालिएगा, अदरवाइज़ जल जाती है। तो इसलिए प्याज पहले भूज लीजिएगा, तब उसके बाद हम लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और एक मिनट तक उसे भूजेंगे। और वो जब अच्छे से पक जाए तो इसमें ऐड कर देंगे हम परवल पकी हुई और फिर इसमें ऐड कर देंगे रफली चॉप किया हुआ टमाटर और फिर साथ में ही हम अपने सारे मसाले इसमें ऐड कर देंगे। तो मसालों में हमने यहाँ लिया है हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया मसाला और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। तो ये जो गरम मसाला है ये घर की रेसिपी है गरम मसाले की। अगर आपको मेरी गरम मसाले की रेसिपी चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आप इस सब्जी में इस घर के मसाले को डालेंगे तो लाजवाब टेस्ट आएगा और बहुत सिंपल है गरम मसाले की रेसिपी बनाना। तो इस तरीके से हमने सभी मसालों को डाल के थोड़ा सा पानी डाल के और अच्छे से उसे ढक के पका लिया था ताकि मसाले जो है जले नहीं और अच्छे से भुज जाए। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जो मसालों में पानी डाला था वो पूरा सूख चुका है, मतलब कि मसाले अच्छे से पक चुके हैं। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे पानी। पानी हमें जितना सब्जी में तरी रखनी है उस हिसाब से डाल देंगे। तो हमने यहाँ पे पूरा एक गिलास के बराबर इसमें पानी डाला है। तो अब हम इसे ढक देंगे और ढक के 10 मिनट तक धीमी आंच पे इसे पकाएंगे। तो यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं। 10 मिनट के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि सब्जी जो है पक चुकी है और यहाँ पे आप सब्जी का कलर भी देख सकते हैं कि कितना सुंदर आया है। तो अब इस तरीके से आप देख सकते हैं कि परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ ये सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। तो हमने यहाँ पे ये आलू परवल की सब्ज़ी पूड़ी के ऊपर बनाई है। तो अगर आप चावल के साथ इस रेसिपी को बनाएं तो जो हमने एक गिलास पानी डाला था तो आप डेढ़ गिलास पानी डाल दीजिएगा। चावल के साथ भी ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पे बारीक कटा हुआ धनिया डाल दीजिए। यहाँ पे हमारी सब्जी बनके तैयार है और लाजवाब खुशबू के साथ ये सब्जी बनके तैयार है। तो जिस तरीके से मैंने इस रेसिपी को अभी आपको बताया है, बहुत सिंपल है इस रेसिपी को बनाना। इस सिंपल तरीके से इस रेसिपी को बनाएंगे तो सब लोग मांग मांग के इस सब्जी को खाएंगे। तो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.